अपने महान आचार्य चाणक्य के नाम सुना होगा। महान आचार्य चाणक्य ने कहा था कि जिस व्यक्ति ने समझ लिया कि कब, कहाँ और कितना बोलना है, उस व्यक्ति को सफल होने से कोई नहीं रोक सकता और ऐसे व्यक्ति की सफलता सुनिश्चित है। जिस तरह कमान से निकला हुआ तीर लौट कर कभी वापस नहीं आता, ठीक उसी तरह मुँह से निकले शब्द कभी वापस नहीं आते, क्योंकि शब्द और भाषा हथियार है और कमजोरी भी। सही समय पर सही शब्दों का प्रयोग से इंसान परेशानियों से बच सकता है, लेकिन बिना सोचे समझे बोले गए शब्द इंसान की मुसीबत को बढ़ा देते हैं। द्रौपदी का बोलना कि अंधे का पुत्र अंधा ही होता है, महाभारत के युद्ध का मुख्य कारण बना था। आज भी लोग अपनी जबान का इस्तेमाल दूसरों को नीचा दिखाने और खुद को बड़ा बताने के लिए करते हैं, लेकिन जो समझदार और सफल इंसान होते हैं वो अच्छी तरह से जानते हैं कि उन्हें किस वक्त और कितना बोलना है और क्या बोलना है। साइलेंट रहने का मतलब ये नहीं है कि आपको पूरे दिन एक भी शब्द नहीं बोलना है या चुपचाप रहना है। मौन का मतलब है कि बेवजह शब्दों का प्रयोग नहीं करना है, जहाँ ज़रूरत है वहीं बोलना है और अपने गोल्स पर ध्यान केंद्रित करना है। आज मैं आपको चुप रहने के कुछ ऐसे फैक्ट्स बताऊंगा जिन्हें जानने के बाद आप आज से नहीं बल्कि अभी से उतना ही बोलोगे जितना आपको ज़रूरत होगी। पहला है मौन। आचार्य चाणक्य ने अपनी चाणक्य नीति में बताते हैं कि उन्होंने अपने हजारों शत्रुओं को अपनी खामोशी से परास्त किया था। वो खामोश रहकर अपने शत्रुओं को विचार में उलझाए रखते थे और सही समय आने पर वो अपने दुश्मनों को ईंट का जवाब पत्थर से देते थे। साइलेंट यानी कि चुप्पी किस तरह लोगों को टेंशन से ग्रैब करती है, यह बात आप इस उदाहरण से समझ सकते हो। जब क्लासरूम में टीचर किसी विषय पर बात करते हैं तो स्टूडेंट उनकी बात को बिल्कुल ध्यान से सुनते हैं, लेकिन जब अचानक टीचर या स्पीकर बोलना बंद कर देते हैं तो सभी लोग आश्चर्य में पड़ जाते हैं, अरे ये क्या हो गया, कम्युनिकेशन बंद क्यों हो गई। मैं जब स्कूल में था तब अक्सर ऐसा होता था और आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा। ठीक यही फॉर्मूला हमारे दैनिक जीवन में भी लागू होता है। जब आप अपने काम से काम रखते हो, दूसरों के मामले में दखल नहीं देते हो, जरूरत हो तभी बोलते हो, तो लोगों का ध्यान आपके ऊपर जाता है। लोग आपकी बातों को ज़्यादा महत्व देंगे, लोग आपकी बात को इन लोगों की तुलना में ज़्यादा प्रेफरेंस करेंगे, ज़्यादा याद रखेंगे जो बिना ज़रूरत के बक बक करते रहते हैं। दूसरा है मौन। शांत रहना मोल भाव यानी कि बातचीत करते वक्त आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है। बातचीत के दौरान जब अचानक चुप हो जाते हो, सामने वाला इंसान को जवाब नहीं देते हो, तो एक खामोशी उस दूसरे इंसान को ये सोचने पर मजबूर कर देती है कि आखिर आप क्या सोच रहे हो। तो फिर इसी चीज़ का आपको फायदा उठाना है और सामने वाले को ये सोचने दे कि आप क्या सोच रहे हो। मान लो आप कोई डील फाइनल कर रहे हो, सामने वाले पार्टी को जल्दी से यस या नो कहकर जवाब मत दो, कुछ सेकेंड का पोज लो। आपकी यह चुप्पी सामने वाले इंसान को परेशान करेगी और उस सामने वाला इंसान बोलकर आपकी इस खामोशी को भरना चाहेगा। उनको सारी बातें बोलने दें जिससे कि आपकी बातचीत आगे बढ़ाने में मदद मिलेगी। आपका साइड बातचीत के दौरान ज़्यादा भारी रहेगा। तीसरा है विश्वास। अगर आप एक मजबूत रिलेशनशिप बनाना चाहते हो तो उससे पहले आपको एक ट्रस्ट विश्वास करना होगा। और विश्वास तभी होगा जब आप सामने वाले इंसान की बातों को ध्यान से सुनोगे, यानी कि बातचीत के दौरान बोलोगे कम, सुनोगे ज़्यादा। ऐसा करने से दूसरे इंसान को लगेगा कि आप एक अच्छे इंसान हो, सामने वाले की बात को अच्छे से सुनते हो, किसी को भी नज़रअंदाज नहीं करते हो, तभी तो आपकी बातों को अच्छे से सुनेगा और ट्रस्ट करेगा। आपने से कई सारे लोगों को देखा होगा जो प्रश्न पूछने के बाद रुकते ही नहीं हैं, अपनी बक बक चालू करते रहते हैं, अपनी बक बक चालू रखते हैं या फिर दूसरे को बोलने का मौका नहीं देते। अगर आप भी ऐसा करते हैं तो आपको दूसरे इंसान के परस्पेक्टिव को जानने का मौका नहीं मिलेगा, लोग आपके प्रश्नों का जवाब ही नहीं देंगे। इसलिए कोई भी प्रश्न पूछने के बाद आप साइलेंट हो जाओ और अपना ओपिनियन मत दो।
लोगों का क्या ओपिनियन है उस बात पर, उस प्रश्न पर आप जानने की कोशिश करो, शायद आपको कुछ नया सीखने को मिल जाए। कुल मिलाकर आप प्रश्न पूछने के बाद जितना जल्दी चुप हो जाओगे आपको उतना जल्दी आंसर मिलेगा। स्वामी विवेकानंद जी ने अपनी बुद्धिमत्ता और विजडम के कारण पूरी दुनिया में जाने जाते हैं। उनमें भी एक क्वालिटी देखने को मिलती है। वो भी अपने गुरु रामकृष्ण जी से जब भी कोई प्रश्न पूछते थे तो अपना ओपिनियन जो बाद में देते थे, लेकिन पहले प्रश्न पूछने के बाद तुरंत चुप हो जाते थे ताकि उनके गुरुदेव की कोई राय है उस प्रश्न को लेकर, उस बात को लेकर ये जान सके। और सबसे लास्ट में है पांचवी, नर्म शक्ति। साइलेंट एक सुड पावर है, मतलब एक ऐसी पावर है जिसकी मदद से आप सामने वाले इंसान को बिना लड़े हरा सकते हो। इसका सबसे बेहतरीन उदाहरण है महात्मा गांधी जी, जो कि सत्य और अहिंसा के मार्ग पर चले थे और बिना लड़े उन्होंने अंग्रेजों को धूल चटाई थी। महात्मा गांधी जी जानते थे कि अगर हमने अंग्रेजों से लड़ाई की तो हम उनसे कभी नहीं जीत पाएंगे। उन्होंने शॉर्ट पावर का इस्तेमाल किया और अंग्रेजों को हराया। कई बार लड़ने से और झगड़ने से प्रॉब्लम सोल्व नहीं होती, चुप रहने से और शांत हो जाने से प्रॉब्लम सोल्व हो जाती है।